हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज है एक जुलाई और एक जुलाई को सीआरपीएफ ट्रेडमैन का एग्ज़ाम आपका सेकंड शिफ्ट का समाप्त हो गया है। सेकंड शिफ्ट के जितने रियल क्वेश्चन आपसे आज पूछे गए थे वो सभी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। जिनका भी आगे सीआरपीएफ ट्रेडमैन का एग्ज़ाम होना बाकी है वो सारे दोस्त इस वीडियो को देख के जाइए, क्योंकि क्वेश्चन आपके रिपीट ज़रूर होंगे और साथ में बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन आपके शिफ्ट में भी आएंगे। तो जिनका भी आगे शिफ्टों में एग्ज़ाम होना है सीआरपीएफ ट्रेडमैन का, वो पूरा एनालिसिस का वीडियो देखेंगे। और साथ में दोस्तों जिसने भी इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, आपसे रिक्वेस्ट रहेगा, आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं तो आप एक साथ वीडियो को लाइक करें, लाइक बटन को एक साथ दबाइए और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों तक इस वीडियो को पहुंचाने के लिए शेयर अवश्य करें इस वीडियो को। और रोज़ाना सीआरपीएफ ट्रेडमैन का एग्ज़ाम एनालिसिस ऐसे ही देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर ऑन कर लीजिएगा। तो देखते हैं सेकंड शिफ्ट में कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे। सेकंड शिफ्ट का पहला क्वेश्चन आपसे पूछा था कि खानवा का जो युद्ध हुआ था वो किसके बीच में लड़ा गया था। तो इसका राइट आंसर आपको बता दूं, खानवा का जो युद्ध है ये 16 मार्च 1527 को लड़ा गया था। ये बाबर एवं मेवाड़ के राणा सांगा के मध्य लड़ा गया था। ठीक है, तो आपसे पूछा पूछा था कि ये युद्ध किसके बीच में हुआ था, तो आपका आंसर होगा बाबर और राणा सांगा के मध्य। कब हुआ था? 16 मार्च 1527 को। पूरा वीडियो सभी से रिक्वेस्ट है एंड तक देखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना है। जिनका भी आगे पेपर है ये बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन आपके शिफ्टों में भी पूछे जाएंगे, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखकर जाइएगा। अगला क्वेश्चन आया कि सिजदा और पेबोस जो प्रथा है वो इस लागू किसने किया था इसे। देखिए सिजदा और पेबोस जो प्रथा है ना, इसे लागू किया था बलबन ने। राइट आंसर हो जाएगा बलबन इस क्वेश्चन का। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा था मोहम्मद गोरी के भाई का नाम क्या था। देखिए मोहम्मद गोरी के भाई का नाम पूछा है तो गियासुद्दीन गोरी इसके बड़े भाई का नाम था, तो गियासुद्दीन गोरी आपका राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन का। मोहम्मद गोरी से एक क्वेश्चन और बनता है, तराइन का प्रथम युद्ध और द्वितीय युद्ध। प्रथम युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे में, द्वितीय युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे में। ये हुआ था मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में। प्रथम युद्ध में ग्यारह सौ इक्यानवे वाले में पृथ्वीराज चौहान की जीत हुई थी और द्वितीय युद्ध जो ग्यारह सौ बानवे में लड़ा गया था इसमें छल से मोहम्मद गोरी जीत गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपसे पूछा था मौलिक कर्तव्य संविधान के कौन से संशोधन के तहत संविधान में जोड़ा गया था। बेसिकली आपसे इस क्वेश्चन में संशोधन पूछा है कि मौलिक कर्तव्यों को कौन से संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया? तो इसका राइट आंसर था बयालीसवां संविधान संशोधन, जो कि 1976 में किया गया था। किसकी अनुशंसा पे हुआ था? तो आप कहोगे ये हुआ था सरदार स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पे, जिसमें हमने बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में करके 10 मौलिक कर्तव्य जोड़े गए और वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या 11 है। ठीक है, हमसे पूछा था अमेंडमेंट, तो ये था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976। अगला क्वेश्चन, उससे पहले दोस्तों आपको बता दूं, मौलिक कर्तव्य का अगर आपसे आर्टिकल पूछ ले तो आर्टिकल 51 ए में मिलता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन हिंदी का है। तीर का पर्यायवाची शब्द आपको बताना था, तो आपको बता दूं शर, बाण, विसीक, सिलीमुख, अनी, सायक, ये सभी जो हैं वो तीर के पर्यायवाची हैं। अब आप मुझे बताइएगा इसमें क्या-क्या ऑप्शन दिया गया था। एक क्वेश्चन आया कि दोष सिद्धि का अधिकार किस अनुच्छेद में मिलता है, तो आपको बता दूं दोष सिद्धि का जो अधिकार है ये आपको मिलता है अनुच्छेद 20 के खंड 3 में। ठीक है, तो अनुच्छेद 20 आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा था एशिया पावर इंडेक्स 2020 में भारत का रैंक पूछा था कि एशिया पावर इंडेक्स 2020 में भारत का कौन सा स्थान है, तो भारत का है इसमें चौथा स्थान, तो यहाँ पे फोर्थ रैंक आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आया था हिमालय पर्वत किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है, तो आपको बता दूँ हिमालय पर्वत जो है ये वलित पर्वत का उदाहरण है, राइट आंसर होगा वलित पर्वत। अगला क्वेश्चन आया था, हिंदी का है ये, जगत जननी शब्द का संधि विच्छेद आपसे पूछा था। ठीक है, तो जगत जननी शब्द का संधि विच्छेद हो जाएगा जगत प्लस जननी। ठीक है, अगला क्वेश्चन में देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन भी हिंदी का है, केश का पर्यायवाची शब्द पूछा था, तो केश का पर्यायवाची देख लेते हैं, केश, बाल, कच, कुंतल, चीकुर, अलक, रोम, सिरोरू, ये सभी केश के पर्यायवाची हैं। बाकी आप बताइएगा विकल्प क्या-क्या दिए गए थे। अगला क्वेश्चन आया, ब्रह्मपुत्र नदी जो घाटी है वो कहाँ पे है, यानी कि आपसे पूछ रहा है ब्रह्मपुत्र घाटी, तो ये आपका असम राज्य में है, असम आपका राइट आंसर होगा इस क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन देखिए, बुग्याल जो घास के मैदान है वो कहाँ पे है। देखिए बुग्याल जो घास के मैदान है ये उत्तराखंड राज्य में स्थित है, उत्तराखंड ऑप्शन में था वो करेक्ट हो जाएगा। उत्तराखंड राज्य के हिमालय क्षेत्र में बुग्याल घास का मैदान देखने को मिलेगा। वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले सभी से रिक्वेस्ट है, जितने भी वीडियो देख रहे हो, जिसने भी अभी भी लाइक नहीं किया है, आप एक साथ लाइक बटन दबाइए और आगे वीडियो कंटिन्यू कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को सभी दोस्तों तक पहुंचाने के लिए शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप रोज़ाना ऐसे ही एनालिसिस देखना चाहते हैं CRPF exams का, तो अभी इस चैनल के साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए।
अगला क्वेश्चन आया कि आईपीएल का सबसे महंगा खिलाड़ी अब तक का कौन रहा? तो आपको बता दूं 2023 में जो आईपीएल खेला गया है हाल ही में, इसमें सैम करन जो कि पंजाब किंग्स से खेले हैं और ये अब तक के सबसे महंगे खिलाड़ी रहे हैं 18 करोड़ 50 लाख में। ठीक है, अगला क्वेश्चन आया था किस राज्य ने अपने इंटरनेट सेवाएं जारी की हैं? तो केरल राज्य ने की हैं, केरल आपका राइट आंसर हो जाएगा। और एक और क्वेश्चन आया था कि किस राज्य ने जल बजट बनाया है? ये भी केरल ने ही बनाया है, दोनों का आंसर आपका केरल ही होगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था उपाधि का अंत किस अनुच्छेद में है? तो यह आर्टिकल 18 अनुच्छेद 18 में मिलता है उपाधि का अंत। एक क्वेश्चन आया था इनोवेशन इंडेक्स 2021 में भारत का रैंक, इसमें भारत है 46 नंबर पे, छियालीसवां रैंक है भारत का इनोवेशन इंडेक्स 2021 में। एक दोस्तों मिलान करने वाला क्वेश्चन आया था जिसमें आपको एक तरफ विटामिन्स दिए गए थे, दूसरी तरफ रोग दिए गए थे। आपको बताना था कि कौन से विटामिन से कौन सा रोग होता है। तो चार ऑप्शन तो नहीं है मेरे पास, पर मैं आपको सारे रोग बता देता हूँ जो कि विटामिनों से होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं विटामिन ए की, जिससे होता है रतौंधी रोग। विटामिन बी से होता है बेरी बेरी, विटामिन सी से होता है स्कर्वी रोग, विटामिन बी से होता है रिकेटस रोग, ठीक है। और यहाँ पे बी नहीं होगा, यहाँ पे होगा विटामिन डी, थोड़ा मिसप्रिंट है इसको सही कर लेना। विटामिन डी से रिकेटस होता है, विटामिन ई से जन्म क्षमता में कमी होती है, नपुंसकता जिसे अपने बोलते हैं, विटामिन के से जो है ना वो रक्त का थक्का ना बनना होता है। ये सभी विटामिनों की कमी से होने वाले रोग हैं। इसमें आपको मिलान करना था, जो सही मिलान था वो आपको चूज़ करना था। I hope ये आपने सारे क्वेश्चन सही किए हों एग्जाम में। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब के साथ एंड कीजिएगा। जिनको और क्वेश्चन याद है वो कमेंट कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।